स्टफ कैपसिकम बनाएंगे आज हम ग्रेवी में वो भी बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में हेलो फ्रेंड्स वेलकम बाक टो माई चैनल भी वेजविदगीत आज हम बनाने वाले हैं स्टफ कैपसिकम यह अपने शादियों में और रेस्टोरेंट्स में तो बहुत खाई होगी इसे आज हम घर में बनाएंगे पिरकुल सिंपल तरीके से इसे में विदाउट ग्रेवी भी सर्फ करूंगी और विद ग्रेवी भी सर्फ करूंगी स्टफ कैपसिकम बनानी के लिए चलते हैं मेरी किचन में इसके लिए हमें चाहिए 4 कैपसिकम दो चम्मच बेसन, चार उबले हुए आलू और घर के कुछ सिंपल मसाले जैसे गरम मसाला, लमक, चाट मसाला, कटी हुई हरी मिर्च, एक प्याज बिल्कुल बारी कटा हुआ, लाल मिर्च, हल्दी पाउडर, धन्या पाउडर और एक मैगी मसाला का पाउच सबसे पहले हम स्टफिंग रेडी कर लेते हैं, उसके लिए कढ़ाई मिल लेंगे, दो चम्मच ओईल, थोड़ा सा जीरा, और कटी हुई हरी मिर्च, और एक बारी कटा हुआ प्याज, अगर आप छोटे बच्चों के लिए बना रहे हैं तो हरी मिर्च को अवाइड कर सकते है फिर इसमें डाल देंगे हम बॉइल किये और मैश किये वे आलू, आदा चमच लाल मिर्च, थोड़ी सी हल्दी, एक चमच धनिया पाउडर, एक चमच चाट मसाला, और थोड़ा सा गरब मसाला, और एक मैगी मसाला का पाउच, और थोड़ी सी कस्तूरी मेती, इस मसाले को ह ताकि इसके रिंग्स कट जाएं ये देखिए हमने चोटा सा पार्ट पहले निकाल दिया है अब इतनी चौड़ी रिंग हम इसकी काट लेंगे और जो इसका बीज का पाट है इसे हम जो ये बीज बगेर हैं इसे चाकू से अलग कर देंगे ये देखिए इसी तरीके से हमने सा अच्छेसे अच्छे से स्टफ कर देना है ये दीजिए रिंग हमारी स्टफ हो के एकदम रेडि हो गई है दया हमें जो शिमला मिज के रिंग है इससे बहुत पतल नहीं … हर थोड़ा चौड़ा ही रखना है और जो स्टफ इंग है बहुत अच्छे से फिल करनी है मैं कोई घोल नी बनाएंगे इसका हम और जो हमने शिमला doubles की रिंक। मैंने साहितै बेशन इसे बिंगे में कोड़्स क्रीज दे न रेटि है य। मैंने साहित इस तो छुम्बा इंच एसे चबताएं हो सब्सक्राइब वो हम इसमें डाल देंगे फ्लेम हम बिल्कुर स्लो रखेंगे और इसे दो से तीर मिनट के लिए ढखकर पकाएंगे अब हम इसे पलट देते हैं ताकि दूसरी दव से भी अच्छे से यह सीख जाए और क्रिस्पी हो जाए यह देखिए हमारे अलट पलट के हमने क्रिस्पी क्रिस्पी से रिंग्स रेडी कर लिये हैं इसके पर हम डाल देंगे थोड़ा हरा धनिया और आप इसे ऐसे भी पराठे के साथ फुलके के साथ सर्फ कर सकते हैं यह ऐसे भी बहुत टेस्टी लगते हैं लेकिन आज मैं इसे ग्रेवी के साथ सर्फ करने वाली हूं ग्रेवी बनाने के लिए हम लेंगे कढ़ाई उसमें डालेंगे दो चम्मच ओईल थोड़ा सा जीरा एक प्याश बारी कटा हुआ फिर हम टमाटर ग्राइंड कर लेंगे मिक्सिंग जार में हम लेंगे टमाटर थोड़े से काजू औ तोर हिलका सा पिंग हो जाए उसमें डालेंगे हम एक चमच देगी लाल मेच थोड़ी सी हल्दी और जो हमने टमाटर का पेस्ट कीया था वह भी हम इसमें डाल देंगे फ्लेम हम बिल्कुल रखेंगे, इसमें डाल देंगे आधा चमच नमक, एक चमच धनिया पाउडर और थोड़ी सी कस्तूरी मेति, उसको हार से क्रश करके डालेंगे और फ्लेम स्लो रखेंगे, अब हम इसमें डाल देंगे तीन से चार चमच गाड़ा दही, इससे जो इसकी बहुत करीमी और स्मूध हाँ एक कर लेंगे 2 मिनिट दखके रखेंगे यह देखिए हमारी कितने अच्छी रेडी है और उपर आगया है इसे अच्छे से mix करेंगे और जो हमने capsicum ready करके रखे थे वो हम इसमें डाल देंगे ग्रेवी आप अपने हिसाब से गाड़ी या पतली रख सकते हैं और चमच से इस तरीके से capsicum के उपर हम ग्रेवी डालेंगे इसे दो मिनट के लिए और ढखकर पकाएंगे ताकि ग्रेवी अच्छे से capsicum के अंदर चली जाए और उपर से डाल देंगे हरा धन्या स्टफ कैपसिकum with gravy सर्फ करने के लिए हमारी एकड़म ready है देखे कितना सुंदर color आया है इसका और ये खाने में भी बहुत टेस्टी है इसे आप रोटी के साथ पराठे के साथ पूड़ी के साथ सब कर सकते हैं वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ घंटे का बटन दबाना ना भूलें बाई फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में